Hi guys, welcome back to my channel Richa Mehra shorts. और आज की recipe बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और testy होने वाली है। आज हम बनाने वाले हैं gobhi ke patte ki sabji. तो यहाँ पे थोड़ी सी क्वांटिटी में लिया है मैंने चना दाल, जो कि मैंने सिर्फ आधे घंटे पहले ही भिगाया है, क्योंकि gobhi ke patte को बारीक चॉप करके उबालना पड़ता है, तो उसी के साथ ही हम चना दाल को भी उबाल देते हैं, तो इसे ओवरनाइट भिगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो यहाँ पे हमने दोनों को अच्छे से वॉश करके कुकर में डाल दिया है उबालने के लिए, और हम चार से पाँच सीटी लगाएंगे। यहाँ पे मैंने तड़के के लिए सिर्फ तीन चीज़ें ली है, लहसुन लिया हुआ है, सूखी मिर्च लिया है और दो टमाटर लिए हैं। bhaji को तड़का लगाने के लिए बहुत सारी चीज़ों की ज़रूरत नहीं होती है, इसमें प्याज भी नहीं डाला जाता है, बट आप अपनी टेस्ट के हिसाब से डाल भी सकते हैं। और गाइज़ आप लोग बोलेंगे कि कढ़ाई इतनी काली क्यों है, तो मैं पहले से बता देती हूँ कि ये लोहे की कढ़ाई है जो कि काली ही होती है। जब भी मुझे कोई भी थोड़ी सी चीज़ बनानी होती है या तड़का मारना होता है तो मैं लोहे की कढ़ाई का ही यूज़ कर, क्योंकि लोहे की कढ़ाई बहुत ही जल्दी गर्म हो जाती है। तो जैसे ही तेल गर्म हुआ, मैंने इस पे सूखी मिर्च और लहसुन डाल दिया है, और लहसुन को आपको पूरा रेड होते तक के फ्राई करना है। Then लहसुन में ही हम डाल देंगे थोड़ी सी हल्दी और मिर्च पाउडर, जिससे कि हल्दी और मिर्ची भी बहुत अच्छे से पक जाए। जब भी आप कोई भी सब्ज़ी या दाल भी क्यों ना बना रहे हो, तो आप लोगों को ये पता होना चाहिए कि हल्दी बहुत ही अच्छे से पकी हुई होनी चाहिए, वरना सब्ज़ी और दाल का टेस्ट बहुत ही कच्चा कच्चा सा हो जाता है। तो आप देख सकते हैं कि मैंने लहसुन को बहुत ही अच्छे से रेड होते तक के फ्राई कर लिया है। अब मैं इसमें डालने वाली हूँ टमाटर, क्योंकि टमाटर को भी थोड़ा सा पकाना ज़रूरी होता है। तो टमाटर डाल के अच्छे से मिला लेंगे और थोड़ी देर ढक के रख देंगे, जिससे कि टमाटर थोड़ा सा गल जाए। उसके बाद हम चेक कर लेंगे कि हमने जो सीटी लगाई थी bhaji और चना दाल में, तो चना दाल और bhaji अच्छे से पकी है या नहीं पकी है। तो मैंने चना दाल को चेक किया तो चना दाल अच्छे से पक चुका है, हाथ लगाने से ही टूट रहा था। अब टमाटर भी पक चुका है, तो अब हम इसमें डाल देंगे उबला हुआ चना दाल और bhaji, और इसे अच्छी तरीके से टमाटर लहसुन के साथ मिला देंगे। जब भी bhaji बनाई जाती है ना, तो नमक लास्ट में डाला जाता है, क्योंकि bhaji में हमेशा कम नमक की ज़रूरत पड़ती है। अगर आप पहले ही नमक डाल देंगे और क्वांटिटी कम हुई तो नमक bhaji पे बहुत ज़्यादा हो जाता है।
जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैं भी नमक लास्ट में ही डाल रही हूँ। नमक डालकर अच्छे से मिलाने के बाद हम इसे सिर्फ पाँच मिनट के लिए ढक के रख देंगे, ताकि जो bhaji और चना दाल हमने ऊपर से डाला है वो मसाले के साथ मिल जाए। और गाइस, gobhi bhaji मेरी और मेरे हस्बैंड की बहुत ही फेवरेट सब्ज़ी है। हमें बहुत ज़्यादा पसंद है gobhi bhaji खाना और ये बहुत जल्दी भी बन जाता है। आप लोग भी एक बार मेरी तरीके से बनाने का ज़रूर ट्राई करना। पाँच मिनट हो चुका है तो हमारी सब्ज़ी भी बनके हो चुकी है रेडी। मैं आपको पास से दिखा देती हूँ कि पकने के बाद सब्ज़ी का कलर कैसा हो जाता है। सब्ज़ी का कलर देखने के बाद ही आपको समझ आ जाएगा कि सब्ज़ी कितनी ज़्यादा अच्छी बनी है। अब हम सब्ज़ी को कढ़ाई से निकाल कर किसी बर्तन में निकाल लेते हैं। आई होप गाइस कि आप लोगों को मेरी recipe की वीडियो अच्छी लगी हो। अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे वीडियो को like, comment, share and subscribe ज़रूर करना, ताकि घर में डेली बनने वाली सब्जियों का easy recipe मैं आप लोगों के लिए ला सकूं। तो मिलते हैं नेक्स्ट recipe वीडियो के साथ। Bye guys.